चेचन कमांडर कादिरफ रमजान का नया वीडियो रूस की सरकार ने रिलीज किया है। इस वीडियो में दिख रहा है कि करीब 2500 चेचन लड़ाकू का कादिरफ निरीक्षण कर रहा है। कादिरफ की ये नई आर्मी यूक्रेन जाने के लिए तैयार है, लेकिन रूस ने ये ऐलान नहीं किया है कि कादिरफ की नई आर्मी यूक्रेन के किस मोर्चे पर जंग लड़ने जा रही है। रमजान कादिरफ ने 15 दिनों पहले ही मॉस्को में पुतिन से मुलाकात की थी। उसके बाद ही कहा जाने लगा कि कादिरफ किसी नए मिशन पर जाने वाला है। अब 2500 की चेचन आर्मी यूक्रेन जा रही है और एक्सपर्ट मान रहे हैं कि इस बार ये खूंखार सेना बूचा जैसे नरसंहार को अंजाम दे सकती है।
दुनिया की सबसे खूंखार सेना, पलक झपकते ही शरीर से प्राण हरण कर लेने वाली सेना, वो सेना जो पूरी दुनिया में कत्लेआम के लिए बदनाम है। जहां जाती है वहां अंधेरा छा जाता है। खौफ और मौत का दूसरा नाम है चेचन आर्मी। चेचन्या के लड़ाके जनरल कादिरफ रमजान की लीडरशिप में यूक्रेन के मैदान के लिए कूच कर रहे हैं। वर्दी पेटी में लड़ाके रेडी हैं, हथियार और साजो सामान गाड़ियों में लाद दिए गए हैं और खुद कमांडर कादिरफ मार्च कर रहा है। 2500 की ये ताजा सेना यूक्रेन में बुचा वाली कहानी लिखेगी या बखमूत वाली, फिलहाल कोई नहीं जानता। लेकिन संहार के लिए कुख्यात कादिरफ लगता है कि इस बार zelensky को छोड़ेगा नहीं। नए लड़ाकों की भर्ती कर जनरल कादिरफ चेचन आर्मी को नई स्फूर्ति और हौसले से भरना चाहता है। आपको याद हो तो पिछले साल कीव के 3 महीने के घेरे के बाद भी कादिरफ zelensky को सरेंडर नहीं करवा पाया था, फौज को लौटना पड़ा था।
kadirov Putin का बहुत खास है और kadirov का नए सिरे से यूक्रेन में मोर्चा संभालने जाना उससे भी बहुत खास है। kadirov की आर्मी यूक्रेन में कौन सा फ्रंट संभालेगी? यूक्रेन के किस हिस्से में इन लड़ाकों को हमले का ऑर्डर मिला है? क्या चेचन आर्मी बखमूत में वैगनर आर्मी को ज्वाइन कर उसकी संख्या बढ़ाएगी? क्या होगा? इसकी डिटेल के पहले यूक्रेन में इस वक्त रूस किन किन मोर्चों पर लड़ रहा है और कैसे लड़ रहा है, इसकी पूरी तस्वीर देख लीजिए। Severodonetsk, Zaporizhzhia, Luhansk, Donetsk, Mariupol, Melitopol, Bakhmut, Avdiivka, Lyman. पुराने जीते हुए, नए जीते हुए, पुराने हारे हुए, नए हारे हुए। रूस की फौज यूक्रेन में इस वक्त कई फ्रंट पर एक साथ लड़ रही है। बखमूत और सोलेदार की लड़ाई वैगनर आर्मी, जो कि रूस के भाड़े के सैनिकों की आर्मी है, वो लड़ रही है। बखमूत में रूस की फौज है, लेकिन निर्णायक लड़ाई की कमान वैगनर आर्मी के चीफ येवगेनी प्रिगोझिन के हाथों में है। येवगेनी को पुतिन ने जनरल का ओहदा दिया है, लेकिन वैगनर आर्मी की पुतिन की बगावत की खबरें भी आ रही हैं। यह भी एक कारण हो सकता है kadirov की सेना का ग्रोजनी से कूच करने का। मतलब ये सेना बखमूत का बाकी मोर्चा संभालेगी। kadirov की पुतिन भक्ति का उदाहरण यूक्रेन के नरसंहार में पहले भी दुनिया देख चुकी है। क्या kadirov ने यूक्रेन के विनाश की नई स्क्रिप्ट लिखी है? क्या kadirov बखमूत में वैगनर आर्मी को रिप्लेस करने जा रहा है? क्या 2500 की तादाद में चेचन लड़ाके डोनेस्क जा रहे हैं? क्या kadirov की सेना की यूक्रेन में वापसी का मतलब है रूस निर्णायक जीत की ओर बढ़ रहा है? kadirov और येवगेनी प्रिगोझिन पुतिन का दायां और बायां हाथ माने जाते हैं। kadirov तो पुतिन के लिए अपने नाबालिग बेटों तक को युद्ध के लिए भेज चुका है। चेचन सरकार पुतिन के एक ऑर्डर पर खून का दरिया बहा देता है। यूक्रेन में पिछली बार जब kadirov की एंट्री हुई थी तो बहुत खून बहा था। हालांकि kadirov नए इलाके को पुतिन के लिए अकेले दम पर जीत नहीं सका और यही कसक मन में लिए पिछली बार लौट गया था, लेकिन अब एक बार फिर यूक्रेन पहुंच रहा है। खून खराबा के आदी ये लड़ाके पहले से जख्मी यूक्रेन को और दर्द देने वाले हैं। इसकी डिटेल आगे। पहले उस कारण की तलाश कि kadirov आर्मी की यूक्रेन में अप्रैल की शुरुआत में ही तैनाती का फैसला पुतिन ने क्यों लिया।
वजह नंबर 1, वैगनर चीफ के पुतिन से बगावत। वजह नंबर 2, यूक्रेन की अप्रैल के पहले हफ्ते में फाइट बैक करने वाला प्लान। वजह नंबर 3, लेपर्ड और चैलेंजर टैंकों की यूक्रेन में तैनाती। वजह नंबर 4, kadirov की डायरेक्ट कीव पर अटैक के प्लानिंग। यूक्रेन के नक्शे पर आप साफ देख सकते हैं कि रूस की सेना कहीं एक जगह नहीं, कई जगहों पर भीषण हमले कर रही है। बखमूत पूर्वी यूक्रेन का गेटवे है। खासकर डोनेस्क और लुहांस्क पर पूर्ण रूप से कब्जा करने की राह इसी से होकर जाती है। बखमूत ढह रहा है और पुतिन इसी ढहे हुए बखमूत के रास्ते पहले से कब्जा हुए इलाकों पर पूर्ण रूप से आधिपत्य स्थापित करना चाहते हैं। आपको याद होगा कि यूक्रेन के जिन 4 इलाकों में पुतिन ने जनमत संग्रह करवाया था, डोनेस्क उनमें से एक है। ये बात दीगर है कि डोनेस्क पर कब्जे की लड़ाई पहले दिन से लेकर आज तक जारी है। जनरल kadirov ने मार्च के तीसरे हफ्ते में पुतिन से मॉस्को में मुलाकात की थी। इस मुलाकात के बाद कहा गया कि kadirov की सेना यूक्रेन के जिन इलाकों में लड़ रही है वहां वो कामयाबी हासिल कर रही है, लेकिन kadirov उन इलाकों के अलावा यूक्रेन के दूसरे इलाकों में तैनाती का पुतिन से ऑर्डर चाहता है। ये इसलिए कि kadirov खुद को और चेचन लड़ाकों को वैगनर चीफ और वैगनर आर्मी से ज्यादा पुतिन के प्रति स्वामी भक्त दिखाना चाहता है। सरल शब्दों में kadirov पुतिन का सबसे खास होने का तमगा हासिल करना चाहता है। kadirov का यह बयान 13 मार्च 2023 का है।
Уважаемый Леонид Ильич, в зоне СВО успешно несут службу бойцы Чеченской Республики. Мы выполняем все ваши приказы и нацелены действовать до победного конца. Жители региона полностью поддерживают проведение СВО и считают необходимым достижение ее цели и задач.
kadirov की सेना का यह वीडियो kadirov ने नहीं, रूस की सरकार ने रिलीज किया, जिसके पीछे की मंशा देखती है कि zelensky और उनकी सेना खौफ खाए, लेकिन यूक्रेन के मैदान में ऐसा होता नहीं दिखता। zelensky की सेना जोरदार जवाबी कार्रवाई कर रही है। zelensky ने आर्मी को देश के पूर्वी इलाकों में मूवमेंट का ऑर्डर दिया है। zelensky करीब करीब बखमूत हार चुके हैं, लेकिन दूसरे कई इलाके ऐसे हैं जहां रूस बहुत कमजोर नजर आ रहा है। रूस की फौज उन्हीं इलाकों को टारगेट करने जा रही है। kadirov इस लिहाज से रूस के लिए बहुत अहम है, क्योंकि kadirov की सेना यूक्रेन की आबो हवा से वाकिफ है और लड़ने की पूरी ट्रेनिंग भी कर चुकी है। ऊपर से रूस के टैंकों ने आर्टिलरी जंग लड़े जाने के बावजूद उस तरह से यूक्रेन नहीं जीत पा रही, तो पैदल सेना ऐसे में बहुत कारगर साबित होगी। पुतिन जैसे युद्ध कला के उस्ताद बहुत अच्छी तरह समझते हैं। kadirov की नई भर्ती उस वक्त हुई है जब अमेरिका से नए नए हथियार यूक्रेन पहुंच रहे हैं।
Abrams tank, Patriot air defence system, Leopard 2 tank, Challenger tank. Ukraine और रूस के बीच जंग छिड़ने के बाद अमेरिका ने यूक्रेन को 33 बिलियन डॉलर यानी करीब 2.72 लाख करोड़ की मदद दे चुका है। इस मदद के चलते ही zelensky kadirov और वैगनर आर्मी से अब तक यूक्रेन को बचाते आए हैं। लेकिन अब रिपोर्ट आ रही है कि अमेरिका का गोदाम भी खाली हो रहा है और नाटो के बाकी देश भी यूक्रेन को हथियार सप्लाई करते करते थक गए हैं। zelensky बार बार पश्चिमी देशों से हथियार सप्लाई की अपील कर रहे हैं, लेकिन हथियार तब मिले जब हो। इस परिस्थिति में kadirov के बिल्कुल ताजा रंगरूट zelensky पर भारी पड़ेंगे। इन सैनिकों के पास लड़ाई के सारे मॉडर्न संसाधन मौजूद हैं। सर्दी बीत चुकी है और वसंत का मौसम आने वाला है। kadirov की सेना ऐसे में कहर ढा सकती है। सवाल है लेकिन कहां, यूक्रेन के किस इलाके में पहुंचने वाली है kadirov की नई सेना? इसे kadirov के फरवरी में दिए बयान से भी देख सकते हैं। kadirov ने तब कहा था कि मेरा इलाका ज़ैपोरिज़िया या खेरसोन नहीं है, हमारा क्षेत्र ओदेसा, खार्किव और कीव है। ये राजधानी कीव ही थी जिस पर kadirov ने सबसे पहले हमला किया था, लेकिन हफ्तों घेरा डालने के बावजूद कीव से kadirov को बैरंग वापस लौटना पड़ा। kadirov कीव नहीं जीत सका, लेकिन लंबी लड़ाई में उसने कीव की व्यूह रचना को जरूर समझ लिया। रूस की लगातार जीत के बाद कीव का किला ही सबसे महफूज बच जाता है, जहां zelensky की हार का मतलब होगा पूरे यूक्रेन की हार। और यह काम putin kadirov के हाथों कराना चाहते हैं, क्योंकि बर्बादी, कत्लेआम और तबाही का पूरा क्रेडिट kadirov को मिले और खुद putin अपनी साफ सुथरी छवि के साथ युद्ध में विजयी रहे।